हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का StudyClassesPKP YouTube channel में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे रैखिक समीकरण मतलब linear equation. तो पहला क्वेश्चन है eight x plus five equal to three minus two x. तो इसमें हमें करना क्या होता है कि जो एक्स है इसका हमें मान ज्ञात करना होता है। तो एक्स का फाइंड, फाइंड आउट करना होता है कि इसका वैल्यू कितना होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमें इसमें देखिए दोस्तों कुछ जानने लायक बात है, हमें जो वेरिएबल्स हैं उनको एक साथ करना, वेरिएबल्स एक साथ रहेंगे और कांस्टेंट जो है वो उसको एक साइड में करेंगे। तो चलिए देखते हैं, जैसे एट एक्स दिया है और यहाँ पे टू एक्स है तो इसको एक साथ कर देंगे, फाइव और थ्री है तो इसको एक साइड में कर देंगे। तो चलिए देखते हैं, एट एक्स और फिर टू एक्स को इधर लेके आएंगे हम, इक्वल टू के इधर आएगा तो ये माइनस टू एक्स है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस टू एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे फिर इक्वल टू लगा दीजिए और थ्री यहाँ पे है तो ये तो ऐसे ही रहेगा, प्लस में थ्री और ये प्लस में फाइव है तो ये इधर इक्वल टू के इधर जाएगा तो माइनस फाइव हो जाएगा। इसके बाद क्या करना है, eight x plus two x है तो इसको हमें क्या करना है, प्लस कर देना है। इधर भी प्लस है इधर भी प्लस है तो इसको प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, एट और two ten x, ten x. और इसके बाद equal to three minus five है तो तीन में से पाँच जाएगा नहीं, ठीक। तो क्या करना है, इसमें पाँच में से तीन माइनस कर दीजिए, कितना आएगा दो। और यहाँ पे सिंबल किसका लगेगा, मैंने आपको बताया था पहले भी वीडियो में कि जिसका बड़ा, जो बड़ी संख्या है उसके पहले का जो सिंबल है वही लगेगा। तो पाँच के आगे क्या लगा हुआ है, माइनस, तो यहाँ माइनस लगा दीजिए। इसके बाद हमें करना है, अब ये जो x को फाइंड करना है तो ten x equal to minus two आया है तो इस हमें क्या करना है, ये टेन को इसको इक्वल टू के उस साइड भेजना है, ट्रांसफ़र कर देना है। तो चलिए देखते हैं ट्रांसफ़र करके। तो यहाँ पे गुणे में है तो इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, जैसे दो दिया है माइनस टू और उसके बाद नीचे आ जाएगा टेन, क्योंकि इंटू में है, अगर इक्वल टू किधर जाता है तो भाग में हो जाता है, डिवाइड में हो जाता है, और प्लस रहता तो माइनस हो जाता है, माइनस रहता तो प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे कटने लायक है तो काट दीजिए, अगर नहीं कटने लायक है तो उसको छोड़ दीजिए। यहाँ पे देखिए कट रहा है तो टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन। तो यहाँ पे क्या करिए, अब यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू एक्स का देखिए हमें आंसर पता चल गया, एक बट्टे कितना आया है, पाँच आया है। तो इसे हमें करना है, इसमें और कुछ करना नहीं था। चलिए इसका एक और टाइप देख लेते हैं। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन कुछ इस टाइप का है, तो इसको कैसे करना है, इसमें देखिए सात, फिर ब्रैकेट में छोटा ब्रैकेट है, तीन प्लस पाँच एक्स ब्रैकेट बंद है इक्वल टू फिर चार, सेम ऐसी संख्या दी हुई है इधर भी। तो इसको हमें कैसे करना है इसको देखिए, तो इसको हमें क्या करना है, ये ब्रैकेट तोड़ने के लिए इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, सात को इन दोनों में गुणा करना पड़ेगा। देखिए सात त्रिकी इक्कीस, फिर प्लस सात को पाँच में गुणा करेंगे तो सात पच्चे पैंतीस और ये एक्स। ऐसे ही इधर भी करना हमें, चार पच्चे बीस प्लस चार दूनी आठ एक्स। देखिए अगर कहीं भी आपको नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिएगा कि कहाँ पे आपको नहीं समझ में आया, तो मैं आपको एक अलग से आपको मैं वीडियो बता दूंगा कैसे करना है। तो यहाँ पे अब इसके बाद क्या करना है, फिर इसके बाद अब इसमें क्या करना है, इसमें भी देखिए अब क्वेश्चन उस पहले जैसे क्वेश्चन टाइप में हो गया है, तो इसमें भी वेरिएबल को एक साथ कर लेना है और कांस्टेंट को एक साथ कर लेना है। तो पैंतीस एक्स प्लस में है तो इसको ऐसे ही रहने दीजिए पैंतीस एक्स, और इधर का एट एक्स है तो प्लस में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, माइनस एट एक्स। और उसके बाद ये बीस ऐसे ही रहेगा प्लस में, और ये इक्कीस इधर जाएगा, इक्वल टू किधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, माइनस इक्कीस हो जाएगा। अब नीचे हमें क्या करना है, अब पैंतीस एक्स में से आठ माइनस करेंगे तो कितना आएगा, सत्ताईस, सत्ताईस एक्स। और इधर बीस में से इक्कीस घटाएंगे तो एक आएगा और एक माइनस का चिन्ह लग जाएगा, क्योंकि बड़े वाले के सामने क्या लगा हुआ है, माइनस, बड़ी वाली संख्या के सामने माइनस है। तो अब यहाँ हमें क्या करना है, अब x का मान ज्ञात करना है, तो इस सत्ताईस को हमें उधर भेजना पड़ेगा। तो x को यहीं रहने दीजिए, सत्ताईस गुणे में है तो इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, माइनस एक बटे सत्ताईस, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। और एक, एक और अब अगर मान लीजिए अगर बटे में दिया है क्वेश्चन तो उसको हम कैसे करेंगे, उसको भी चलिए उसका भी एक क्वेश्चन देख लेते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या था, सत्ताईस इधर जाएगा तो बटे में आ जाएगा, तो माइनस एक बटे सत्ताईस आंसर हो गया। और तीसरा क्वेश्चन देखिए हमारा ये है, फोर एक्स प्लस टू बटे पाँच इक्वल टू तीन बटे सात। तो इसको हमें क्या करना है, इसका देखिए तो दो तरह का है, ठीक है, दो तरह से आप इसको कर सकते हैं। एक तो क्रॉस मल्टीप्लाई से कर सकते हैं, उसको अभी बता देता हूँ। पहले आप नॉर्मल जो बेसिक तौर है, बेसिक कंसेप्ट से इसको कर लीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बता दूंगा। आपको जो अच्छा लगेगा आप उस हिसाब से अपना देख लीजिएगा।
तो इसको हमें क्या करना है, यहाँ पे पहली तो पाँच को हमें उधर कर देना है, जो भागे में पाँच है उसको उधर भेज देंगे। तो देखिए फोर एक्स प्लस टू बच जाएगा, थ्री अपॉन सेवन। अब पाँच इधर जाएगा तो इंटू में हो जाएगा, तो इसको ऊपर लिख देंगे क्योंकि यहाँ नीचे भाग में है तो इजकल टू उधर जाएगा। तो अभी मैंने बताया था इजकल टू उधर जो जाएगा उसका सिंबल चेंज हो जाएगा। जो देखिए इधर बता देता हूँ, जो गुणा में है इधर देखिए, जो माइनस में है वो इजकल टू उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और जो डिवाइड में है इजकल टू उधर जाएगा तो गुणे में हो जाएगा। अब इसको यहाँ देख लीजिए क्या करना है, तो इसको फोर एक्स को ऐसे फोर एक्स लिख दीजिए प्लस टू इजकल टू पाँच दिया पंद्रह बटे सात। इसके बाद क्या करना है, इस दो को आप इधर ट्रांसफ़र कर दीजिए, तो फोर एक्स इजकल टू पंद्रह बटे सात प्लस में है तो क्या हो जाएगा माइनस में, माइनस दो। तो इसका हमें अब क्या करना है, LCM ले लेना है। तो four x equal to LCM लेंगे तो सात आएगा, सात एकम सात, और ऊपर फिर गुणा करेंगे तो पंद्रह माइनस फिर एक सत्तर में सात दूनी चौदह। उसके बाद हमें यहाँ क्या करना है, फोर एक्स इजकल टू पंद्रह में से चौदह जाएगा तो एक बचेगा, और यहाँ फोर एक्स है तो उसके बाद फोर को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो इंटू में है तो उधर जाएगा क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, तो वन अपन फोर आ जाएगा आंसर। सॉरी सॉरी यहाँ पे सेवन बच गया, नीचे सेवन जो है मैं भूल गया था, सेवन यहाँ हो जाएगा और यहाँ भी अपन सेवन, और उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा सेवन इंटू फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्स इजकल टू एक बटे सात गुणे चार करेंगे तो एक बटे अट्ठाईस, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। तो अब चलिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से देख लेते हैं, यहाँ साइड में एक साइड में देख लेते हैं। तो ये है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से। क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, हाँ क्वेश्चन में लिख देता हूँ, four x plus two upon five equal to three upon seven. इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कैसे करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से। तो यहाँ पे क्या करिए, इसको इधर ट्रांस, इसको ऊपर वाले में गुणा करना है, इसको इधर वाले में गुणा करना है, ठीक है। इजकल टू को इस साइड वाले में, ये नहीं कि ऊपर वाले में गुणा कर दीजिए, आपको इसको इधर करना है, इसको इधर करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में। तो सेवन और फोर एक्स प्लस टू, इन दोनों को ब्रैकेट में कर दीजिए, equal to five into three, क्योंकि इसके और इसके बाद संख्या नहीं है तो डायरेक्ट आप इसको फाइव इंटू थ्री लिख सकते हैं। तो यहाँ पे इसको क्या करिए, सेवन को फोर पहले इसमें गुणा करिए फिर इसमें गुणा करिए, तो सात चौके अट्ठाईस एक्स प्लस सात दूनी चौदह इक्वल टू पाँच तिया पंद्रह। अब इस चौदह को इधर भेज दीजिए तो अट्ठाईस अट्ठाईस एक्स इक्वल टू पंद्रह और प्लस में इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस में माइनस चौदह, यहाँ अट्ठाईस एक्स इक्वल टू एक हो जाएगा। और उसके बाद इसको इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो एक्स ऐसे हो जाएगा और ये गुणे में तो इधर जाएगा क्या हो जाएगा भाग में, तो एक बटे अट्ठाईस ये हो जाएगा क्या आंसर। देखिए दोनों का एक बटे अट्ठाईस आंसर आया है ना, एक, एक बटे अट्ठाईस इसका भी आया है, एक बटे अट्ठाईस इसका भी आया है, तो ये हमारा क्या है आंसर है। तो I hope आपको अच्छे से linear equation समझ में आ गया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.